हेलो प्यारे बच्चों, आइए अब हम आपको आपके चैप्टर 18 पानी कहीं ज़्यादा कहीं कम के माध्यम से हम हमारे जीवन के बहुत ही आवश्यक अंग जल यानी कि जो पानी की आवश्यकता है उसके बारे में जानने के लिए चलते हैं। जैसा कि आपने चैप्टर में पढ़ा सुगुणा के फैमिली के बारे में कि उनके यहाँ पर एक अंकल आते हैं और सेलवा अंकल उनसे पानी मांगते हैं, वो कोल्ड ड्रिंक देते हैं क्योंकि उनके यहाँ पर गंदा पानी आया था तो वो कोल्ड ड्रिंक पिलाने के लिए उनको ज़ोर देते हैं, जबकि वो कहते हैं कि नहीं मुझे तो प्यास लगी है, बस एक गिलास पानी दे दीजिएगा। तो ये हकीकत है हमारी, क्योंकि जल हम पानी जो है पीने के रूप में काम करते हैं और आपको पता है कि हमारी पृथ्वी पे लगभग इकहत्तर प्रतिशत पानी है, जिसमें से जिसका केवल तीन प्रतिशत भाग ही पीने योग्य है। अब हम पानी का कहाँ कहाँ उपयोग करते हैं? जल के घरेलू उपयोग होते हैं, जिन जो हमारे घर के डेली काम है, चाहे नहाने से लेकर कुल्ला करने से लेकर हमारे विभिन्न कार्य हैं, और उसके बाद में हमारे विभिन्न जो भोजन पकाने, नहाने, कपड़े बर्तन धोने, शौचालयों को फ्लश आदि करने, लॉन और बगीचों की सिंचाई करने के लिए हम हमारे दैनिक जीवन में पानी का उपयोग करते हैं। प्रमुखतया हम देखें तो पानी पीने के लिए, खाना बनाने के लिए, नहाने के लिए, साफ सफाई के लिए, कपड़े धोने के लिए, इसके साथ पेड़ पौधों के लिए, पशु पक्षियों के लिए, बर्तन साफ करने के लिए और कृषि में उपयोग हेतु फसलों को देने के लिए, साथ ही आग बुझाने के लिए हम दैनिक कार्यों में उपयोग करते हैं। अब आइए हम जानते हैं दूषित पानी से होने वाली बीमारियां। इनमें प्रमुख रूप से hepatitis, diarrhoea, guinea worm, cholera, typhoid, कृमि आदि भयंकर बीमारियां हैं जो हमें रोगग्रस्त कर लेते हैं अगर हम प्रदूषित पानी का उपयोग करते हैं तो। पीलिया आप जानते हो, इसमें पूरा आंख चेहरा पीला पड़ जाता है, भूख खत्म हो जाती है, पेट संबंधी रोग, पेचिश होने का डर रहता है, पेट में दर्द रहता है। इसके बाद आंखों संबंधी रोग, दूषित पानी से आंख लाल हो जाना, कीचड़ आ जाना, सूज जाना, इसके बाद गले की बीमारियां हैं, टाइफाइड आदि भी हमें प्रदूषित जल पीने से हो जाता है, जिसमें बुखार भी रहता है। तो अगर हम दूषित जल का उपयोग करेंगे तो बहुत सारी बीमारियां हमें जकड़ लेंगी और हम परेशान होते रहेंगे। ठीक है, इनकी रोकथाम के लिए हमेशा साफ पानी पिएं। पानी दूषित हो तो उसको एक मिनट तक उबाल कर क्लोरीन हेलोजन से साफ किया हुआ पानी पिएं और पशुओं, कूड़ा कचरा को पानी स्रोतों से दूर रखें। डायरिया होने पर ओआरएस का घोल दें, क्योंकि जल ही हमारा जीवन है। स्वच्छ जल अगर हम पिएंगे तो हम जीवित रहेंगे। जो ना जागा जल के लिए वो ना बचेगा कल के लिए, क्योंकि हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा जल है। लेकिन आपको पता है प्यारे बच्चों, वर्तमान में संकट में है हमारा पानी, क्योंकि हम बेतहाशा रूप से उसको खर्च कर रहे हैं। तब बूंद के लिए हाहाकार मचा हुआ पड़ा है। गर्मी के दिनों में आपने दिल्ली में भी देखा होगा कि टैंकर के माध्यम से जब पानी आता है तो क्या हाहाकार मचता है, क्योंकि जल ही हमारा जीवन है। और स्थिति इतनी भयावह होती जा रही है कि हम जल का जो उपयोग है वो सोच समझ कर नहीं कर रहे, बेतहाशा हम जल का उपयोग कर रहे हैं। अगर हम ऐसे ही करते रहे तो आपको पता है कि हम भी डे ज़ीरो, डे ज़ीरो का मतलब वो दिन जब शहर के सभी टैप्स में से पानी आना यानी कि पेयजल ख़त्म हो जाएगा, जैसा कि केप टाउन में हुआ। हमारा बेंगलुरु जो शहर है वो भी इसी तरह बढ़ने वाला है। और धीरे धीरे करके अगर हम इसी प्रकार जल का उपयोग करते रहे और उसका हमने जल संचयन पर ध्यान नहीं दिया तो यकीन मानिए वो दिन दूर नहीं जब पानी की ज़बरदस्त किल्लत हो जाएगी और लोगों का जीना दूभर हो जाएगा, क्योंकि जल ही जीवन है। अब हम पानी को कैसे बता सक, बचा सकते हैं? हमें जल उपयोग का तरीका बदलना पड़ेगा। हम फव्वारे से स्नान की बजाय बाल्टी से स्नान करेंगे तो लगभग एक सौ बासठ लीटर पानी बचाएंगे। अगर हम बाल्टी से स्नान करेंगे तो हम सात लीटर पानी बचाएंगे। शौचालय में छोटी बाल्टी से पानी डालेंगे तो लगभग पंद्रह लीटर, मग में पानी लेकर शेव करने से नौ लीटर और दंत मंजन या मग लोटे से करने पर लगभग नौ लीटर पानी बचा सकते हैं। प्यारे बच्चों, कभी आपने सोचा है कि हम किस प्रकार का पानी प्रदूषित करने रहे हैं? हम हमारी पॉलीथीन से डेली जो हमारी पानी उपयोग हो जाता है उसको गंदे नालों के द्वारा जो हमारी स्वच्छ नदियां हैं उनमें मिला करके हमने बहुत बुरा हाल कर दिया है। आपको पता है यमुना का आज क्या हाल हो गया है? यमुना मृत प्राय हो गई है, जो कि कभी देव नदी कहा करती थी। और पानी की अगर ये किल्लत रही तो वो दिन दूर नहीं जब हमें बहुत दूर से पानी लाना पड़ेगा। अब हम जानते हैं कि पानी हमारी बुनियादी ज़रूरतों में से एक है और जिस प्रकार हमारी जनसंख्या बढ़ रही है उसकी तुलना पर हमारे साफ पानी के स्रोत बहुत कम रह गए हैं। परिणाम स्वरूप वो प्रदूषित होते जा रहे हैं और हम बिना पानी के जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते, क्योंकि केवल मनुष्य ही नहीं, पशु पक्षी पौधे सभी को पानी की आवश्यकता होती है। तो हमें ऐसा ठोस कदम उठाना चाहिए जैसे कि हमारी सरकार उठा रही है, जल शक्ति अभियान, जल जीवन मिशन आदि, क्योंकि जल प्रदूषण एक बहुत ही गंभीर समस्या है। और अगर इस समस्या से समय रहते हुए हम लोग जाग कर के ना हमने इसका निदान करा तो यकीन मानिए वो दिन दूर नहीं जब हमारे लिए जल कहीं नहीं होगा। इसके लिए प्रतिवर्ष 22 मार्च को विश्व जल दिवस जाता है, जिसके माध्यम से जल के उपयोग हेतु हमें जागरूक किया जाता है, क्योंकि जल है तो कल है और जल के बिना जीवन मुश्किल है। इसलिए प्यारे बच्चों, हमें दिन रात जब भी जल का उपयोग करें, बहुत ही हमें ध्यानपूर्वक इस अमूल्य धरोहर का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि जल संरक्षण हमारा नैतिक कर्तव्य है। जल बचाओ, जीवन बचाओ। तो आइए अब हम लेते हैं जल शपथ। मैं पानी बचाने और उसके विवेकपूर्ण उपयोग की शपथ लेता हूँ। मैं ये भी शपथ लेता हूँ कि मैं जल का समुचित उपयोग करूँगा, पानी की हर एक बूंद का संचयन करूँगा, कैच the rain अभियान को बढ़ावा देने में सहयोग करूँगा, पानी को अनमोल संपदा मानूँगा और इसका उपयोग मैं करूँगा। मैं परिजनों, मित्रों, पड़ोसियों से भी विवेकपूर्ण उपयोग करके व्यर्थ नहीं करने के लिए प्रेरित करता रहूँगा। ये ग्रह हमारा है, हम ही इसे बचा सकते हैं और अपना भविष्य सुरक्षित कर सकते हैं। हम सभी को ये जल की शपथ लेनी चाहिए, साथ में इस शपथ के साथ हमें जल का विवेकपूर्ण उपयोग करना चाहिए। अब आइए हम करते हैं कुछ काम की बात, ठीक है। तो आपकी किताब के अनुसार ये कुछ प्रश्न है, इन पर टिक करके आप सी, इसको सीखिए और जल को बचाते रहिए, क्योंकि जल ही जीवन है। हार्दिक आभार।